नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? MSME 45 days rule के बारे में जब से खबरें आने लगी है, छोटे से लेके बड़े व्यापारी में अफरा तफरी मची हुई है। लेकिन दोस्तों एक केस है जिसमें आपके ऊपर एमएसएमई एप्लीकेबल नहीं होगा, चाहे से आप जिनको पेमेंट कर रहे हो वो एमएसएमई में रजिस्टर्ड हो एज ए मैन्युफैक्चरर और एज ए सर्विस प्रोवाइडर। कौन सा केस है जिसमें एमएसएमई एप्लीकेबल आपके ऊपर ये 45 डेज पेमेंट रूल एप्लीकेबल नहीं होने वाला है? आइए देखते, देखते हैं कौन सा ऐसा ऑप्शन है। काफी सारे छोटे व्यापारियों को भी ये चिंता हो रही थी कि क्या हमारे ऊपर भी एमएसएमई लगेगा। तो दोस्तों अगर, अगर आप आपकी रिटर्न भरते हो special provision for computing profit and gain for of business and on presumptive basis, अगर आप 44 AD में अपनी रिटर्न भर रहे हो, सेक्शन 44 AD में जो प्रिजम्पटिव की बात करता है, जो बोलता है कि 6% ऑन बैंकिंग ट्रांजेक्शन और 8% ऑन नॉन बैंकिंग ट्रांजेक्शन पे आप आपका प्रॉफिट डिक्लेयर कर दो, उस केस में हम आपसे, हम आपसे ये प्रावधान नहीं लगाएँगे। क्यों नहीं लगाएँगे? क्योंकि इसमें बहुत क्लियर लिखा हुआ है। ये प्रावधान क्या बोलता है? ये प्रावधान बोलता है कि notwithstanding contrary in section 28 to 43C। तो अगर आप 44 AD में जा रहे हो तो इसने साफ-साफ बोल दिया कि भैया सेक्शन 28 से लेके 43C में कुछ भी लिखा हो जिसमें 43B भी आपका कवर हो गया हो, उसकी हम सुनेंगे ही नहीं। In case of eligible business, in case of eligible business, अगर आपका बिजनेस एलिजिबल है, in case of eligible business engaged in eligible business a sum equal to 8% of total turnover, gross receipt or the cess in the previous year from such business as the case may be, or higher than, अगर आप 6% और 8%, ये जो 8% है ये हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे 6% से, इन केस ऑफ आपका जो टर्नओवर ग्रॉस रिसिप्ट हो रही है बैंकिंग ट्रांजेक्शन के थ्रू दोस्तों। लेकिन ये लिमिट किसके ऊपर है प्रिजम्पटिव की, उसमें टर्नओवर की क्या लिमिट है दोस्तों, वो भी अपने आप में एक बड़ा रोल प्ले करती है। तो अगर 2 करोड़ रुपए से आपका टर्नओवर है, 2 करोड़ रुपए तक आपका टर्नओवर है और आप प्रिजम्पटिव में 6% या 8% में रिटर्न भरते हो दोस्तों, तो आपके ऊपर 43B नहीं लगने वाला। आपको इस चीज का ध्यान रखना है दोस्तों। अगर आप प्रिजम्पटिव में नहीं फॉल हो रहे हो, प्रिजम्पटिव की कंडीशन में फॉल नहीं हो रहे हो, भले ही आपकी फिर टैक्स ऑडिट ना हो रही हो, बट उस केस में आपके ऊपर 43B लगेगा। आपका 2 करोड़ से ऊपर टर्नओवर कम है, मान लो 10 करोड़ से नीचे है, आपके banking transaction more than 95% through bank है आपके, बेसिकली जो ग्रोस रिसिप्ट या ग्रोस पेमेंट है, उस केस में ये तो हमें पता है कि 10 करोड़ से नीचे कम है, 5% ही मेरा, 5% से नीचे है मेरे कैश ट्रांजेक्शन, तो टैक्स ऑडिट नहीं होगी। तो क्या टैक्स ऑडिट नहीं होगी तो 43B MSME 45 days rule वाला प्रावधान नहीं लगेगा? लगेगा।
केवल किस केस में नहीं लगेगा, अगर आप 44AD में आपकी रिटर्न भर रहे हो, एज ए प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में आप आपकी रिटर्न भर रहे हो तो नहीं लगेगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको प्रिजम्पटिव में भरनी चाहिए या नहीं भरनी चाहिए। मेरा कहने का मतलब यहाँ पे बिल्कुल भी मैं आपको प्रमोट नहीं कर रहा हूँ कि आप उसमें भरो, जो भरते हुए आ रहे हैं, जो इसमें भर रहे हैं उसके ऊपर ये प्रावधान नहीं लगेगा, क्योंकि आपको कौन सा प्रावधान सेलेक्ट करना है उससे पहले आपको आपके कंसल्टेंट की, आपके एक्सपर्ट की, जो टैक्स एक्सपर्ट है आपका, उसकी भी आपको राय लेना बहुत जरूरी है। बट अगर आप ऑलरेडी इसमें भरते हुए आ रहे हो और आगे भी इसमें भर रहे हो तो 43B sub clause H sub section H से आपको घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, आपकी भी एक क्वेरी थी जो इस वीडियो के माध्यम से सोल्व हुई हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।